The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the live TV और मैं हूँ आपके साथ मुनमुन रहमान। कर्नाटक में अपनी हार को देखकर आनन फानन में भाजपा ने एक बैठक बुला ली है। कर्नाटक में विधानसभा चुनाव जो है वो करीब हैं और ऐसे में भारतीय जनता पार्टी को लगातार कर्नाटक में हार का डर सता रहा है। लगातार भारतीय जनता पार्टी को लेकर कर्नाटक से एक के बाद एक बुरी खबर आ रही है और इन्हीं सबको देखते हुए कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी जो है उन्होंने आनन फानन में ही एक राष्ट्रीय बैठक बुला ली है। पूरा मामला आपको बताते हैं, खबर देखिए, न्यूज़ 18 की खबर है। खबर में लिखा है, कर्नाटक चुनाव को लेकर जेपी नड्डा ने बुलाई बैठक, मौजूद होंगे सभी राष्ट्रीय महामंत्री, इन मुद्दों पर होगी चर्चा। तो कर्नाटक में आ, सभी राष्ट्रीय महामंत्री जो हैं वो मौजूद रहेंगे और भाजपा जो है कर्नाटक में अपना किस तरीके से योजना है वो तैयार करेगी और कई मुद्दों पर चर्चा की बात भी कही जा रही है। खबर में आगे लिखा है, आगामी कर्नाटक विधानसभा चुनावों को लेकर भाजपा ने जोरों शोरों से तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कर्नाटक चुनाव की तैयारियों को लेकर राष्ट्रीय मुख्यालय में राष्ट्रीय महामंत्रियों के साथ बैठक बुलाई है। बैठक में कर्नाटक चुनाव को लेकर मंथन किया जाएगा, क्योंकि कर्नाटक चुनाव में लगातार बीजेपी जो है, बीजेपी सत्ता की कुर्सी से दूर जाती दिख रही है। हालाँकि कर्नाटक में मौजूदा समय में बीजेपी की ही सरकार है, लेकिन एक के बाद एक तमाम खबरें, चाहे आप भ्रष्टाचार का मामला ले लीजिए, चाहे उन्हीं के नेता ने जिन्होंने पार्टी को टाटा बाय बाय कर दिया है और उसके बाद कांग्रेस का हाथ थाम लिया और जिसके बाद उन्होंने कहा कि पार्टी में भ्रष्टाचार जो है वो बहुत हो रहा है, पार्टी जमीनी मुद्दे और लोगों की समस्याओं पर ध्यान नहीं देती है। तो इस तरह की तमाम खबरों को लेकर कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी को आने वाले विधानसभा चुनावों में एक बड़ा झटका लग सकता है, ऐसा माना जा रहा है। खबर में आगे लिखा है, इसी बीच देखा जाए तो हाल ही में पूर्वोत्तर के तीन राज्यों में संपन्न हुए चुनावों में और एनडीए को जीत हासिल हुई है। जीत से लबरेज बीजेपी अब अपनी पूरी ताकत आगामी कर्नाटक विधानसभा चुनाव में झोंकने की तैयारी कर रही है। इन सब तैयारियों की समीक्षा को लेकर पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा पार्टी राष्ट्रीय महामंत्रियों के साथ मंथन करेंगे। तो तमाम राष्ट्रीय महामंत्रियों को बुला लिया है बैठक में और कर्नाटक चुनाव को लेकर योजना बनाई जाएगी, उस पर मंथन किया जाएगा। आपको बता दें कि लगातार कर्नाटक में बीजेपी की मुश्किलें जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं। बीजेपी के एक विधायक ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। इसी के साथ पार्टी से इस्तीफा देते हुए उन्होंने क्या कुछ कहा है वो अहम हो जाता है, क्योंकि आने वाले दिनों में कर्नाटक में चुनाव होने वाले हैं और ऐसे में बीजेपी के नेता लगातार जो हैं वो पार्टी का साथ छोड़ रहे हैं और उसके बाद दूसरी पार्टियों में शामिल हो रहे हैं।
एक ऐसे ही नेता जिन्होंने पार्टी छोड़ दी और उसके बाद उन्होंने कहा कि बीजेपी में भ्रष्टाचार जो है वो चरम पर है और किस तरीके से बीजेपी जमीनी मुद्दों पर ध्यान नहीं देती है। इसी के साथ बीजेपी कर्नाटक चुनाव जीतने के लिए हर वो कोशिश कर रही है जो उसे लगता है कि कर्नाटक चुनाव में जीत दिला सकती है। ओपीएस का मुद्दा उभर कर सामने आ रहा है। 2024 के लोकसभा चुनावों में भी ओपीएस, पुरानी पेंशन योजना जो है, इसको जो है एक बड़ा मुद्दा बनाया जा रहा है और ओपीएस को लेकर बीजेपी जो मना कर चुकी थी, सिरे से खारिज कर चुकी थी ओपीएस योजना को लागू करने के लिए, निर्मला सीतारमण ने खुद इसको, इस बात को सिरे से खारिज कर दिया था कि ये नहीं हो सकता है। अब खुद बीजेपी जो है ओपीएस पर दोबारा से मंथन करने के लिए तैयार हो गई है और इसकी वजह कर्नाटक में विधानसभा चुनाव, क्योंकि कर्नाटक में जो कारोबारियों की संख्या है वो सबसे ज्यादा बताई जाती है और इसी के साथ कारोबारियों का जो वोट प्रतिशत है वो भी ज्यादा है। तो विधानसभा चुनाव की बात कर लीजिए या लोकसभा चुनाव की बात कर लीजिए, दोनों ही चुनावों में बीजेपी को कारोबारियों का वोट चाहिए, उनको अपने पाले में लाना है, इसलिए ओपीएस को लेकर बीजेपी जद्दोजहद कर रही है। कर्नाटक विधानसभा चुनाव ले लीजिए या फिर 2024 का लोकसभा चुनाव, बीजेपी उसे जीतने की हर वो कोशिश कर रही है, चाहे उसके लिए उसको कांग्रेस को फॉलो ही करना पड़ेगा। और यही वजह है दोस्तों कि किस तरीके से कर्नाटक की एक टीम कर्नाटक की एक टीम राजस्थान जाएगी, राजस्थान में ओपीएस को लेकर स्टडी करेगी और अपनी रिपोर्ट जो है वो कमेटी को सौंपेगी और इसी को लेकर बीजेपी जो है वो ओपीएस को लेकर दोबारा से मंथन करेगी। तो ओपीएस एक बड़ा मुद्दा है। इसी के साथ कर्नाटक में चुनाव आने वाले हैं, उससे पहले ही कर्नाटक के बीजेपी के एक अहम नेता ने पार्टी को छोड़ दिया है और पार्टी से इस्तीफा दे दिया है और कांग्रेस का दामन जो है वो थाम लिया है। और उसके बाद तमाम खबरें आने लगी कि किस तरीके से बीजेपी को कर्नाटक में एक और बड़ा झटका लग चुका है। हालांकि बीजेपी लगातार कर्नाटक में दौरे कर रही है, प्रधानमंत्री मोदी लगातार कर्नाटक में दौरे कर रहे हैं, बड़ी-बड़ी सौगातें सौंप रहे हैं। गृह मंत्री का भी दौरा जो है कर्नाटक में होने वाला है, जेपी नड्डा कर्नाटक में दौरे कर रहे हैं। और इसी के साथ किस तरीके से आपने ये भी देखा कि तमाम बीजेपी के फायर ब्रांड नेता जो हैं वो एक के बाद दौरे कर रहे हैं और किस तरीके से कर्नाटक में जो है अपनी साख बचाने के लिए जद्दोजहद की जा रही है। लेकिन आने वाले चुनावों में क्या होगा ये तो मौजूदा समय में ही बता सकते हैं। इसी के साथ आप वो खबर भी देखिए जिसमें कर्नाटक में बीजेपी को बड़ा झटका लगा और उनके एमएलसी पुतन्ना ने पार्टी को इस्तीफा दे दिया। पार्टी को इस्तीफा देते हुए उन्होंने क्या कुछ कहा वो अहम है। खबर देखिए, लिखा है कर्नाटक में विधानसभा चुनाव से पहले सियासी उठापटक शुरू हो चुकी है। सत्ताधारी बीजेपी को बड़ा झटका लग चुका है। बीजेपी एमएलसी पुतन्ना ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है और वो कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। उनका कांग्रेस के टिकट पर विधानसभा चुनाव लड़ना भी तय माना जा रहा है। इसी के साथ खबर में आगे लिखा है कि पुतन्ना को लिंगायत चेहरे के तौर पर माना जाता है। वो बेंगलुरु शहर से चुनाव लड़ेंगे। बेंगलुरु शहर में 28 सीटें जीते हैं। वहीं कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस कमेटी कार्यालय के बाहर हंगामा भी शुरू हो गया है। इसी के साथ पुतन्ना ने पार्टी को छोड़ते हुए क्या कुछ कहा है वो भी आपको बताते हैं। पुतन्ना चार बार से लगातार जो हैं एमएलए जीत चुके हैं बीजेपी से और इसी के साथ उन्होंने बीजेपी को छोड़ दिया है। तो ये कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए बड़ा झटका जो है कर्नाटक में आने वाले चुनावों में साबित हो सकता है। उन्होंने पार्टी छोड़ते हुए कहा कि मेरी अंतरात्मा मुझे मार रही है कि मैं बीजेपी में शामिल हो गया। पार्टी के अंदर जिस तरह का भ्रष्टाचार हो रहा है उसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती। मैंने बीजेपी से इस्तीफा दे दिया है। इसी के साथ आपने वो मुद्दा भी देखा, वो मामला भी देखा जिसमें बीजेपी नेता और अपने बेटे के साथ किस तरीके से भ्रष्टाचार करते हुए पकड़े गए थे। उनका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। इसी के साथ उन पर एफआईआर भी दर्ज हुई, मामला सुप्रीम कोर्ट भी पहुंचा, कोर्ट भी गया। इसी के साथ उनके घर से करोड़ों रुपए कैश भी बरामद हुआ। तो ये सभी चीजें जो हैं बीजेपी को हार की तरफ धकेल रही हैं, क्योंकि कर्नाटक में बीजेपी का जो सपना है दोबारा सत्ता में आने का, वो कहीं ना कहीं चूर-चूर होते हुए दिख रहा है। तो ये सब चीज़ें जो हैं दोस्तों, ये सब बताती हैं कि किस तरीके से लगातार बीजेपी को हार का डर सता रहा है और उसी को लेकर मंथन करने के लिए आ, किस तरीके से बीजेपी का नेतृत्व जो है वो एक्टिव हो गया है और राष्ट्रीय बैठक जो है वो भी बुला ली गई है कर्नाटक विधानसभा चुनाव पर मंथन करने के लिए। इससे पहले बीजेपी जो है वो तमाम अपनी बारीकियों पर काम कर रही है। इससे पहले बेंगलुरु में भी एक वीडियो सामने आया कि किस तरीके से जेपी नड्डा जो है वहां पर जनसभा को संबोधित कर रहे थे, लेकिन कुर्सियां जो हैं वो खाली पड़ी थी। तो ये सब तम, तमाम तस्वीरें, तमाम खबरें और तमाम ये किस तरीके से जो लोगों का कहना है उसको लेकर ये देखना है कि किस तरीके से बीजेपी को कर्नाटक में हार का डर सता रहा है और उसी को लेकर बीजेपी जो है एड़ी चोटी का जोर लगा रही है। लेकिन आने वाले समय में इसका क्या खामियाजा बीजेपी को भुगतना पड़ेगा, बीजेपी अपनी बारीकियां सुधारने में कामयाब रहेगी या नहीं रहेगी, ये तो देखना होगा। इसी के साथ आप खबर देखिए जिसमें लिखा है ओल्ड पेंशन स्कीम की स्टडी कराएगी बीजेपी, कर्नाटक से राजस्थान आएंगी अधिकारियों की टीम। टाइम्स ऑफ इंडिया खबर के मुताबिक अधिकारी सूत्रों ने बताया कि कर्मचारियों की मांग पर कर्नाटक सरकार ने कमेटी का गठन कर दिया है। इस कमेटी का नेतृत्व अतिरिक्त मुख्य सचिव करेंगे। ये साल 2006 के बाद सेवा में शामिल होने वाले कर्मचारियों के लिए ओपीएस को फिर से शुरू करने के लिए एक स्टडी करेंगे। ये कमेटी पांच राज्यों का दौरा करेगी जिसमें राजस्थान शामिल है। आधिकारिक सूत्र ने कहा कि ये कमेटी पहला दौरा जो है वो अपना राजस्थान का करेगी, जहां पर मुख्य सचिव उषा शर्मा, वित्त सचिव अखिल अरोरा और मुख्यमंत्री मुख्य सचिव कुलदीप रंका से मुलाकात करेंगी। राजस्थान ने अप्रैल 2022 में ओल्ड पेंशन स्कीम को लागू किया था। इसके बाद 650 पेंशन पाने वाले कर्मचारियों को इसका फायदा मिलेगा। राजस्थान के बाद ये कमेटी जो है वो छत्तीसगढ़ का दौरा भी करेगी, क्योंकि वहां भी कांग्रेस की सरकार है। इन दोनों राज्यों के बाद ये कमेटी पंजाब जाएगी, हिमाचल प्रदेश जाएगी और झारखंड का दौरा करेगी। आ, ये मालूम होता है कि कमेटी जो है वो 30 अप्रैल तक अपनी रिपोर्ट कर्नाटक सरकार को सौंपेगी और उसी के बाद ओपीएस को लेकर बीजेपी कर्नाटक में क्या फैसला लेगी ये देखना होगा। ओपीएस का मुद्दा बीजेपी को कहीं ना कहीं सत्ता की कुर्सी से दूर ले जा सकता है, ऐसा कई लोगों का मानना है, क्योंकि बीजेपी ओपीएस पर पहले ही अपना जो स्टैंड है वो क्लियर कर चुकी है। लेकिन इन सभी मुद्दों को देखते हुए अब बीजेपी जो है उसका केंद्रीय नेतृत्व जो है वो एक्टिव हो गया है और लगातार बैठकें की जा रही हैं। आप कर्नाटक में बीजेपी का क्या हाल है, बीजेपी कितना स्कोर कर सकती है, इसको लेकर क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।
The Live TV, सच सबसे आगे।